Namaskaar Mitroon, my astro school में आपका स्वागत है। मैं Acharya Pankaj आज मैं आपको बताने जा रहा हूं लग्न कुंडली के बारे में कि लग्न कुंडली में सभी घरों को देख के हम क्या-क्या बता सकते हैं और हर घर की जो नेचर है वो क्या होते हैं। ऐसे मैं आज जहां खड़ा हूं ये खीर गंगा है और 12 किलोमीटर तक, अ, ट्रैक करने के बाद मैं यहाँ पहुंचा हूं और बहुत ही सुंदर और बहुत ही अद्भुत नज़ारा है। प्रकृति का असली नज़ारा तो यही है। पहाड़ों पे बर्फ है, बड़े-बड़े पेड़ पौधे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला घर जो होता है उसे लग्न कहते हैं। लग्न से हम क्या जान सकते हैं? जब बच्चे का जन्म होता है तो जन्म के बाद वो लग्न में आता है। लग्न यानी कि उसकी पर्सनालिटी, उसका फेस, उसका स्वभाव, उसकी पूरी नेचर जो है वो उसी से पता चलता है लग्न से। जब थोड़ा बच्चा बड़ा होता है तो अपनी फैमिली के गोद में चला जाता है, यानी कि सेकंड हाउस। जो दूसरा घर है उससे पता चलता है उसकी फैमिली स्टेटस कैसी रहेगी, उसकी फैमिली लाइफ कैसी रहेगी, उसकी परवरिश उसकी फाइनेंशियल कंडीशन पर निर्भर करता है, उसकी फैमिली के फाइनेंशियल कंडीशन पर निर्भर करता है। यानी सेकंड हाउस से हम घर भी देखते हैं। बच्चा वहां खाना शुरू करता है, यानी खाने पीने की हैबिट जो है वो भी सेकंड हाउस है। दूसरे घर से बच्चा बोलना सीखता है, यानी सेकंड हाउस से हम बता सकते हैं कि बच्चा बोलता कैसा है, बोलने की उसकी एक्टिविटी कैसी होगी, ये भी सेकंड हाउस बताएगा। अब बच्चा थोड़ा और बड़ा हो गया है और दूसरे घर से हम तीसरे घर की ओर मूव करते हैं। तीसरे घर से हम क्या बता सकते हैं? जब बच्चा बड़ा हो गया तो अब छोटे भाई बहन आएंगे। तीसरा घर छोटे भाई बहन का होता है, यानी उनके छोटे भाई बहन से कैसे रिलेशन होंगे, उनका नेचर कैसा होगा, ये हम तीसरे घर से देखते हैं। अब वो दोस्तों के साथ कंपटीशन भी होने लगा। तीसरा घर कंपटीशन का भी हाउस है, पराक्रम का हाउस है, डॉक्यूमेंटेशन है, राइटिंग स्किल है, कम्युनिकेशन स्किल है। ये सारी चीजें हम थर्ड हाउस से देखते हैं। अब बच्चा बड़ा हुआ है और चौथे घर की ओर चलते हैं। चौथे घर से बच्चे के एजुकेशन के बारे में समझते हैं, बच्चे की पढ़ाई कैसी होगी। चौथे घर को सुख भाव भी कहा गया है। सुख कहां से आता है जीवन में? तो चार चीजें बहुत कंपलसरी है, रोटी, कपड़ा, मकान। लेकिन सबसे बड़ा सुख मां का सुख है, इसलिए फोर्थ हाउस मां का होता है। घर, गाड़ी, बंगला, उसकी लिविंग स्टाइल, उसको जो सुख है, जो सभी चीजें हैं वो चौथे घर से मिलेंगे। और इन सभी सुखों को अवेल करने के लिए एजुकेशन का बहुत बड़ा महत्व है, इसलिए एजुकेशन का हाउस भी फोर्थ हाउस होता है।
आगे बढ़ते हैं पांचवें घर की ओर। पांचवा घर भी एजुकेशन का है, लेकिन डिफरेंट है। चौथे घर से किताबी ज्ञान है तो पांचवें घर से नॉलेज का हाउस है। कई लोग ऐसे होते हैं जो बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं होते, लेकिन उनके पास नॉलेज बहुत होता है। आप गांव में देख सकते हैं कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कभी कलम कॉपी नहीं छुआ, लेकिन उनके पास इंजीनियरिंग माइंड होता है। वो कोई ऐसी बड़ी से बड़ी डिफिकल्ट काम को बड़े आसानी से कर देते हैं। कबीर दास को ले लेते हैं, उन्होंने कलम कॉपी कभी उठाई भी नहीं, और उन्होंने जो लिख दिया, उन्होंने जो बोला, लोगों ने उसको आज भी पढ़ते हैं और उनकी बातों को कोई काट नहीं सकता। तो पांचवा घर जो है वो ज्ञान का है। पांचवा घर लव हाउस है। बच्चे का लव लाइफ कैसा होगा ये पांचवें घर से देखेंगे। उसके लव अफेयर, उसके लवर का नेचर सब फिफ्थ हाउस से नजर आएगा। पांचवा घर संतान का भी होता है। संतान सुख के बारे में पांचवें घर से देखते हैं। कितने बच्चे होंगे, बच्चे का स्वभाव क्या होगा, ये सारी चीजें पांचवा घर बताता है। पांचवा घर हमारे पूर्व जन्मों के बारे में भी, में भी बताता है, यानी पास्ट लाइफ कैसी थी ये भी पांचवा घर बताएगा। ये सारी चीजें हम पांचवें घर से देखते हैं। अगला घर है छठा घर। छठे घर जो है वो रोग, रिपु, ऋण का है, यानी कि बीमारी, कर्जा और शत्रु का है। छठे घर से हम जॉब के बारे में भी जानते हैं कि उसका करियर में कैसा होगा, उसके जॉब कैसे होंगे, जॉब कब मिलेगा, ये सारी चीजें छठे घर से देखते हैं। लेकिन शत्रु बनेंगे कि नहीं बनेंगे ये भी छठा घर बताएगा। बीमारी होगी ये भी छठा घर बताएगा। कौन सी बीमारी होगी ये भी छठा घर बताएगा। कितने कर्ज होंगे, कितने बैंक लोन होंगे ये भी छठा घर बताएगा। और कितने शत्रु होंगे ये भी छठा घर बताएगा। छठे घर को बुरा घर माना जाता है, लेकिन छठा घर कई जगह बहुत हेल्पिंग भी होता है। वो कंपटीशन का हाउस है। हम एग्जाम देते हैं, हम कंपटीशन में जीतेंगे या नहीं जीतेंगे ये भी सिक्स हाउस बताएगा। आगे बढ़ते हैं सातवें घर की ओर। सातवां घर जो है वो पार्टनर का हाउस है, वो लाइफ पार्टनर का हाउस है, वो पत्नी का हाउस है, वो मैरिज का हाउस है। लग्न के ठीक अपोजिट सेवेंथ हाउस है, यानी लग्न में आप है तो आपके अपोजिट जो है वो पार्टनर है। सातवें घर से हम उसकी मैरिज लाइफ जान सकते हैं, कितने मैरिज हो गए ये जान सकते हैं, उसकी वाइफ कैसे होगी, उसके हस्बैंड कैसे होंगे ये जान सकते हैं। लव मैरिज होगी या नहीं होगी ये भी हम पांचवें और सातवें घर को कंबाइन करके जान सकते हैं। बिजनेस पार्टनर सक्सेसफुल होगा या नहीं होगा, पार्टनर से बिजनेस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये भी सेवेंथ हाउस बताएगा।
आगे बढ़ते हैं आठवें घर की ओर। आठवें घर को लोग बहुत बुरा मानते हैं। आठवां घर अंधकार है, कहते हैं पाताल के अंदर का जो अंधेरा है वो आठवां घर है, वो राहु का स्थान है। जैसे लग्न आप हैं और आपकी फैमिली सेकंड हाउस है, उसी तरह से आठवां घर आपकी पति या पत्नी की यानी लाइफ पार्टनर की के फैमिली का हाउस है, यानी आपके ससुराल का हाउस है आठवां घर। जो एट्थ हाउस है वो अनसर्टेन गेन और अनसर्टेन लॉस का होता है, लेकिन एट्थ हाउस में जो भी गेन होता है वो हम कुछ ना कुछ चीज़ें खो कर ही देते हैं, पाते हैं। जैसे एग्जाम्पल लेता हूँ, किसी को इंश्योरेंस मिला तो इंश्योरेंस पाने के लिए कुछ ना कुछ खोना पड़ा। आठवां घर मृत्यु का घर है, डेथ किस तरह से होगी आठवां घर डिसाइड करेगा, एज कितनी होगी आठवां घर डिसाइड करेगा। और क्योंकि वो राहु का घर है इसलिए ऑब्वियसली वो बिल्कुल अंधेरा होता है, इसलिए अगर ज़्यादा ग्रह अगर आठवें घर में बैठ जाएं तो लाइफ की हेल बन जाती है, बिल्कुल बुरा स्थिति हो जाता है। आगे बढ़ते हैं नौवें घर की ओर। जो नाइन्थ हाउस है वो अध्यात्म का घर है, पूजा पाठ, मंदिर, आपके भाग्य का घर है, आपके पिता का घर है। लेकिन पिता कब तक? जब तक कि आप अपने पैरों पे खड़े नहीं हो जाते तब तक आपके फादर का लक आपके साथ चलता है। यानी इसीलिए हम नाइन्थ हाउस को भी फादर का मानते हैं ट्वेंटी ईयर के एज तक। आध्यात्मिक जीवन कैसी होगी, आपकी लक कितना Support करने वाला है, ये नाइन्थ हाउस बताएगा। आपकी यात्राएं नाइन्थ हाउस बताएगा, आप कितना ट्रैवल करेंगे, ये सारी चीजें नाइन्थ हाउस ही बताता है। अगला घर है दसवां घर, यानी कि टेंथ हाउस। टेंथ हाउस भी पिता का होता है, वो भी फादर का घर है, लेकिन कब? जब आप अपने पैरों पे स्टैंड कर जाते हैं, यानी आफ्टर ट्वेंटी ईयर एज, जो टेंथ हाउस है वो फादर का घर हो जाता है। आपका प्रोफेशनल लाइफ, आपका कर्म, आपका जॉब, आपका बिजनेस, आप क्या करेंगे, ये टेंथ हाउस बताएगा। आपकी समाज में आपकी कितनी इज्जत होगी, ये सारा टेंथ हाउस बताएगा। टेंथ हाउस से आप अपने करियर, कौन सा फील्ड चूज करना चाहिए, ये सारी चीजें टेंथ हाउस से देखते हैं। यानी कर्म का घर है दसवां घर। अगला घर है ग्यारहवां घर, लाभ का घर। चाहे जीवन में हम जितना भी कर्म कर लें, अगर ग्यारहवां घर खराब है तो उसका फल नहीं मिलेगा। बहुत सारे ऐसे लोगों को आपने देखा होगा जो बहुत मेहनत करते हैं जिंदगी में, बट उनको किसी चीज का रिजल्ट नहीं मिल पाता। यानी कि ग्यारहवां घर स्ट्रांग नहीं है, ग्यारहवां घर फल नहीं दे रहा। यानी हम चाहे कितना भी कर्म करें, वो कुछ भी करे, उसको रिजल्ट मिलता ही नहीं।
तो ग्यारहवां घर का होना अच्छा होना बहुत जरूरी है, क्योंकि चाहे बारह घर में अगर ग्यारह घर अच्छे हों, लेकिन अगर ग्यारहवां घर खराब हो जाए तो क्या होगा, उसे फल ही नहीं मिलेगा। ग्यारहवां घर मित्र का होता है, ग्यारहवां घर बड़े भाई का भी है, ग्यारहवां घर हमारे अगले जन्म का भी है। इस जन्म में हम चाहे जो भी कर्म करें, जो फल है, जो रिजल्ट है, वो नेक्स्ट लाइफ में मिलता है, और जो अगला जन्म वो भी ग्यारहवां घर है। यानी पूर्व जन्म को पांचवें घर से और अगले जन्म को ग्यारहवें घर से जानते हैं। आगे हम बढ़ते हैं बारहवें घर की ओर। बारहवां घर जो है वो मोक्ष का द्वार है, वो विदेश यात्रा का द्वार है। आप विदेश यात्रा करेंगे या नहीं करेंगे वो बारहवां घर बताएगा। जितनी लॉन्ग जर्नी है वो बारहवां घर बताएगा। जेल जाने का योग बारहवां घर बनाता है। कोर्ट केस चलेगा वो बारहवां घर बनाएगा। जंगल यात्रा, घर से दूर, क्योंकि लग्न से बारह कितना दूर है, यानी आपके जन्म स्थान से आपको दूर कर देता है बारहवां घर। यानी बारहवां घर की स्थिति अच्छी होगी तो आपकी लाइफ अच्छी रहेगी, अगर बारहवां घर खराब हो गया तो आपको हमेशा घर से दूर रहना पड़ेगा। तो ये था बारह घरों की कहानी। बारहवां घर ऐसे मैं बताना भूल गया, बारहवां घर एक्सपेंडिचर का है, यानी आपके कितने खर्च होंगे वो बारहवां घर बताएगा। तो इन बारह घरों से हम बता सकते हैं किसी भी जन्म कुंडली को देख के कि उसका नेचर कैसा होगा, उसके स्वभाव, उसकी लाइफ स्टाइल, उसके कर्म, उसका स्वास्थ्य, ये सब कुछ बता सकते हैं हर घर को अलग अलग तरीके से देख के। आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, Subscribe करें और दूसरे को फ़ायदा मिले इसलिए Share ज़रूर करें। धन्यवाद।